इस शेहर ने इस मुल्क ने सोसाइटी ने डिकलाइन तो हुआ है इंटेलेक्च्वली भी डिकलाइन हुआ है फिजीकली भी हुआ है मतलब यह हम दुनिया में से चंद मुल्कों में हैं कि हमारा मुल्क में पचास में ज्यादा अच्छा था साध में उससे अच्छा था सतर में उससे अच्छा था फिर एक ऐसा बधायद इंसान आया इंसान कहना भी शायद अच्छा नहीं है उसके लिए जिसका नाम था ज्यावलग उसने आकर इस पूरी सुसाइटी के बेड़ा गर कर दिया हाट औलकच्छर के सारे इस्टिटुशन को रोक दिया और उसके बाकियात आज तक आपको कहीं न कहीं अभी भी रोडों पे बैठी हूं ही नजर आ रही हैं आठ लोग आपके शहीद हुए हैं फौजी और मलेशिया के जवान चार आपके पुलिस वाले लहौर के पास मरे हैं ज्यावलग अभी तक इनकी रूँं से नहीं निकला है। 29 से हुआ और 40 साल मैं यहां इस एदारे में रहने के बाद 2020 में रिटार हुआ बल्दिया कराची के अफसरान, बल्दिया कराची और कराची के जो आवाम हैं, कराची के जो लोग हैं, आप सारे लोग, मैं समझता था के मुझे एक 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 कर्ज है, इसलिए के इस शेर के इस एदारे की बिख्री हुई तारीफ, जिसको आज या माज़ी करीब में लोग एक नाकारा अदारा कहते थे, जो शेरियों को पूरी खिद्मात, बन्यादी सहूलते फराम करने में नाकाम है, यह वह जुरूरी था, के एल शेर और एल पाकिस्तान को बताना, कि इस अधीम एदारे में किन किन लोगों की चाचा खिद्मात, और इस ने इस शेर को बनाने, समाने में, किस कदर मेहनत थी, तब ही, जब 1884 में नेपेर चारलस एक अधीम शेर के लिए सोच रहा था, तो मेरा ख्याला कि उसको यकीन था कि आने वले वक्त में, मैं ऐसी प्लानिंग करूं कि आने वले वक्त में, तीन करोड लोग भी समोग जाएं, इस कताब में, चारलस नेपेर का वो तखयल, वो ख और वहां से अबदस्तार अफगनी साब तक, जब इसके शेरियों ने, उनको ये अदारा आवाले किया, कोशिश की गई है कि वो सारी चीजें, जो इस अदारे ने इस शेर को दी, इन शेर के लोगों को दी, और इसमें काम करने वाले मनतखिब, और गहर मनतखिब, जो भी लोग आएं इसके सरबरा, उन्होंने क्या सोचा इसके बारे में, और क्या क्या खितमात इंजाम दी, वो इस शेर में पैप के जिरिये आने वाले पानी का पहला कत्रा हो, या सड़ पर लगने वाला पहला पत्तर, वो इस बलदिया कराची और इसके अफसरान और इसके सरब अबरान ने शुरू किया और तब जाके ये मलका बश्रक कहलाया, मैंने ये कोशिश किया है कि वो इस अधारे, इस अधीम इदारे की विख्रीव तारीफ, जो कहीं किसी कताब, किसी अख़बार या किसी अजार कदीमा में किए महफूज है, उसको एक जगा जमा किया जाए इस कोशिशन में कितना कामियाब हुआ और कितनी कोताई रह गई या खामी रह गई, ये तो आप फैसला करेंगे